लैटिन अमरीकी देश ब्राजील के कई भागों में लंबे समय से जारी गर्म एवं शुष्क मौसम से गन्ना की फसल प्रभावित हो रही है, जिससे अगले क्रशिंग सीजन के दौरान वहां चीनी के उत्पादन में गिरावट आने की संभावना है। दुनिया में चीनी के सबसे प्रमुख उत्पादक एवं निर्यातक देश ब्राजील में लगभग 90 प्रतिशत चीनी का उत्पादन मध्य दक्षिणी क्षेत्र में और शेष 10 प्रतिशत का उत्पादन उत्तरी एवं पूर्वोत्तर भाग में होता है। वहां गन्ना की क्रशिंग एवं चीनी के उत्पादन का नया मार्केटिंग सीजन औपचारिक तौर पर 1 अप्रैल 2024 से आरंभ हो जाएगा। उद्योग व्यापार समीक्षकों के अनुसार 2023 से 24 के वर्तमान मार्केटिंग सीजन के दौरान ब्राजील में गन्ना एवं चीनी का उत्पादन बढ़कर नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया। विश्लेषकों के मुताबिक वहां गन्ना का उत्पादन 2023 से 24 के चौंसठ करोड़ टन से घटकर 2024 से 25 के मार्केटिंग सीजन अप्रैल से मार्च में बासठ करोड़ टन पर सिमट सकता है। वर्षा कम होने से गन्ना की औसत उपज दर में 6 प्रतिशत की गिरावट आने का अनुमान लगाया जा रहा है। एक समीक्षक के मुताबिक चालू सीजन के दौरान गन्ना का उत्पादन उछलकर पैंसठ दशमलव एक पाँच करोड़ टन के सर्वोच्च स्तर पर पहुंच गया। इसके फलस्वरूप चीनी मिलों को नियमित अवधि के बाद में गन्ना की क्रशिंग जारी रखने में सफलता मिल रही है। मध्य दक्षिणी क्षेत्र की चीनी मिलों द्वारा गन्ना की संपूर्ण उपलब्ध मात्रा की क्रशिंग किए जाने की उम्मीद है। चीनी का अंतर्राष्ट्रीय बाजार भाव काफी ऊंचा रहने से ब्राजील के मिलर्स को अधिक से अधिक मात्रा में गन्ना की क्रशिंग करने का प्रोत्साहन मिल रहा है, जबकि गर्म एवं शुष्क मौसम भी इसमें उसकी सहायता कर रहा है। विश्लेषक पहले अनुमान लगा रहे थे कि 2023 से 24 के सीजन में उत्पादित गन्ने की संपूर्ण मात्रा की क्रशिंग नहीं हो पाएगी और इसका कुछ भाग अगले सीजन में क्रशिंग के लिए खेतों में ही छोड़ दिया जाएगा। व्यापार विश्लेषकों ने 2023 से 24 के वर्तमान मार्केटिंग सीजन के दौरान ब्राजील में चीनी का कुल उत्पादन उछलकर 422 लाख टन तथा ब्राजील से चीनी का निर्यात बढ़कर 333 लाख टन पर पहुंचने का अनुमान लगाया है, जबकि 2024 से 25 के नए सीजन में चीनी का कुल उत्पादन 417 लाख टन के करीब रह जाने की संभावना व्यक्त की है। Bureau report, Market Times TV.